क्वेश्चन दिया है, एक व्यक्ति P से प्रातः छः बजे निकलता है और उसी दिन दोपहर दो बजे Q पर पहुंचता है। एक अन्य व्यक्ति Q से प्रातः आठ बजे निकलता है और उसी दिन दोपहर तीन बजे P पर पहुंचता है। वे किस समय मिलते हैं? पहले व्यक्ति द्वारा लिया गया समय निकालेंगे। पहले व्यक्ति को फर्स्ट पर्सन लिख लेंगे। फर्स्ट पर्सन द्वारा लिया गया समय निकालेंगे। ये सुबह छः बजे चलता है और दो बजे Q पर पहुंचता है, तो इसको आठ घंटे का समय लगता है। दूसरे व्यक्ति द्वारा लिया गया समय निकाल लेंगे। दूसरे व्यक्ति को सेकंड पर्सन लिख लेंगे। सेकंड पर्सन द्वारा लिया गया समय निकाल लेंगे। दूसरा व्यक्ति आठ बजे निकलता है और ये तीन बजे बिंदु P पर पहुंचता है, तो इसको सात घंटे का समय लगता है। आठ और सात का एलसीएम ले लेंगे, दोनों का एलसीएम आ जाएगा छप्पन। मान लेंगे ये छप्पन कुल दूरी है। अब इस दूरी को पहला पर्सन आठ घंटे में तय करता है, तो पहले व्यक्ति की चाल हो जाएगी Distance अपॉन Time. Distance है छप्पन किलोमीटर और पहले व्यक्ति को समय लग रहा है आठ घंटे का, तो पहले व्यक्ति की चाल हो जाएगी सात किलोमीटर प्रति घंटा। दूसरे व्यक्ति की चाल निकाल लेंगे। दूरी है छप्पन किलोमीटर की और दूसरे व्यक्ति को समय लग रहा है सात घंटे का, तो दूसरे व्यक्ति की चाल हो जाएगी आठ किलोमीटर प्रति घंटा। क्योंकि पहला व्यक्ति छः बजे निकल रहा है और दूसरा व्यक्ति आठ बजे निकल रहा है, तो पहला व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से दो घंटा पहले निकल रहा है, तो ये दो घंटे में कुछ दूरी तय करेगा। तो पहले पर्सन द्वारा दो घंटे में तय की गई दूरी निकाल लेंगे। Distance इक्वल हो जाएगा Speed इंटू Time. पहले व्यक्ति की चाल है सात किलोमीटर प्रति घंटा और वो दो घंटे पहले निकल रहा है, तो दो का इसमें गुणा कर देंगे, तो पहले व्यक्ति द्वारा दो घंटे में तय की गई दूरी हो जाएगी चौदह किलोमीटर। टोटल दूरी हमने मानी है छप्पन किलोमीटर है, तो शेष दूरी निकाल लेंगे छप्पन माइनस चौदह, तो शेष दूरी आ जाएगी बयालीस किलोमीटर। अब इस दूरी को दोनों व्यक्ति मिलकर तय करेंगे, तो दोनों व्यक्तियों द्वारा इस दूरी को तय करने में लगने वाला समय निकाल लेंगे। टी इक्वल हो जाएगा Distance अपॉन Speed. Distance है बयालीस किलोमीटर और पहले व्यक्ति की चाल है सात किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरे व्यक्ति की चाल है आठ किलोमीटर प्रति घंटा, तो ये हो जाएगा बयालीस बटे पंद्रह, तीन से भाग दे देंगे बयालीस में चौदह, पंद्रह में भाग दे देंगे पाँच, तो ये हो जाएगा चौदह बटे पाँच। ये हो जाएगा दो सही चार बटे पाँच। इसको हम लिख सकते हैं दो प्लस चार बटे पाँच और इसमें साठ का गुणा कर देंगे, पाँच से भाग दे देंगे साठ में बारह, तो ये हो जाएगा दो घंटे और अड़तालीस मिनट।
दोनों व्यक्ति 42 किलोमीटर की दूरी को दो घंटे 48 मिनट में तय करते हैं। दोनों के मिलने का समय निकालना है। अब दोनों व्यक्ति आठ बजे चल रहे हैं और दोनों शेष दूरी को दो घंटे और 48 मिनट में तय करते हैं, तो इस Time को इसमें जोड़ देंगे तो दोनों व्यक्तियों का मिलने का समय हो जाएगा दस बजकर अड़तालीस मिनट। ये सुबह दस बजकर अड़तालीस मिनट पर मिलेंगे। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, एक कार चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की गति से एक निश्चित दूरी तय करने में 50 मिनट का समय लेती है। यदि गति में 25 प्रतिशत की वृद्धि की जाती है तो समान दूरी के तीन चौथाई को तय करने में उसे कितना समय लगेगा? कार की चाल Speed इक्वल दिया है चौवन किलोमीटर प्रति घंटा और उसको समय लग रहा है 50 मिनट का, तो दूरी निकाल लेंगे, Distance इक्वल हो जाएगा Speed इंटू Time. Speed है चौवन किलोमीटर प्रति घंटा और समय है पचास मिनट का, मिनट दिया है तो घंटे में कन्वर्ट कर लेंगे, बटे साठ कर देंगे। जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, छः का भाग दे देंगे चौवन में, नौ, नौ का गुणा कर देंगे पाँच में, तो दूरी आ जाएगी पैंतालीस किलोमीटर। यदि गति में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि की जाए, चाल चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है तो नई चाल हो जाएगी एस वन इक्वल चौवन किलोमीटर प्रति घंटा और इसमें पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि की जा रही है तो गुणा एक सौ पच्चीस बटे सौ, पच्चीस से भाग दे देंगे पाँच, ये हो जाएगा चार, दो से भाग दे देंगे इसमें दो और ये हो जाएगा सत्ताईस, तो नई चाल हो जाएगी एक सौ पैंतीस बटे दो किलोमीटर प्रति घंटा। तो समान दूरी के तीन चौथाई को तय करने में उसे कितना समय लगेगा? दूरी 45 किलोमीटर की है और उसने चाल में 25 प्रतिशत की वृद्धि कर दी है तो उसकी चाल हो गई है एक सौ पैंतीस बटे दो किलोमीटर प्रति घंटा। तो समय निकाल लेंगे तो Time इक्वल हो जाएगा distance upon S one. Distance है 45 किलोमीटर और इसका तीन बटे चार निकालना है तो गुणा तीन बटे चार कर देंगे, बटे Speed है एक सौ पैंतीस बटे दो, ये हो जाएगा एक सौ पैंतीस बटे चार बटे एक सौ पैंतीस बटे दो, एक सौ पैंतीस से एक सौ पैंतीस कट जाएगा, टी इक्वल हो जाएगा दो बटे चार या हो जाएगा एक बटे दो या हो जाएगा तीस मिनट। तो समान दूरी का तीन चौथाई भाग तय करने में उसे तीस मिनट का समय लगेगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, Hitesh 70 किलोमीटर प्रति घंटा पर ऑटो ड्राइविंग के माध्यम से 2800 किलोमीटर की दूरी तय करता है और 50 किलोमीटर प्रति घंटा पर बाइक पर सवार होकर प्रारंभिक बिंदु पर वापस आ जाता है। पूरी यात्रा की औसत गति बाइक की गति से कितना प्रतिशत अधिक है? जब Hitesh ऑटो ड्राइविंग के माध्यम से जाता है तब उसका समय निकाल लेंगे। टी वन इक्वल हो जाएगा Distance अपॉन Speed. Distance है 2800 किलोमीटर की और Speed है उसकी 70 किलोमीटर प्रति घंटा, तो समय आ जाएगा चालीस घंटे। जब वो इसी दूरी को 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से बाइक से तय करता है, तब लगने वाला समय निकालेंगे। टी टू इक्वल हो जाएगा अट्ठाईस सौ बटे पचास, पचास से भाग दे देंगे अट्ठाईस सौ में तो समय आ जाएगा छप्पन घंटे। तो कुल समय निकालेंगे, टोटल Time हो जाएगा चालीस प्लस छप्पन बराबर छियानवे घंटे। टोटल Distance निकालेंगे, टोटल Distance हो जाएगी अट्ठाईस सौ प्लस अट्ठाईस सौ बराबर छप्पन सौ किलोमीटर। एवरेज Speed निकालेंगे, एवरेज Speed इक्वल हो जाएगा total distance upon total time. Total distance है छप्पन सौ किलोमीटर और समय लग रहा है छियानवे घंटे का। सॉल्व कर लेंगे इसे तो ये आ जाएगा एक सौ पचहत्तर बटे तीन किलोमीटर। पूरी यात्रा की औसत गति बाइक की गति से कितना प्रतिशत अधिक है? मान लेंगे बाइक की गति औसत गति से एक्स प्रतिशत अधिक है और बाइक की गति है पचास किलोमीटर प्रति घंटा और औसत गति दी है एक सौ पचहत्तर बटे तीन। ये हो जाएगा एक्स बटे सौ, पच्चीस से भाग दे देंगे, ये हो जाएगा दो और एक सौ पचहत्तर में भाग दे देंगे तो सात बार जाएगा, गुणा दो बराबर सात बटे तीन, दो का भाग दे देंगे सौ में पचास, एक्स बराबर हो जाएगा तीन सौ पचास बटे तीन। यहाँ पर पूछा जा रहा है बाइक की गति से कितना प्रतिशत अधिक है। कोई भी संख्या अपने आप में सौ प्रतिशत होती है तो सौ इसमें से घटा देंगे तो कितने प्रतिशत अधिक है ये पता चल जाएगा। एलसीएम आ जाएगा तीन, ये हो जाएगा तीन सौ पचास माइनस तीन सौ, ये हो जाएगा पचास बटे तीन, या हो जाएगा सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत। तो पूरी यात्रा की औसत गति बाइक की गति से सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत अधिक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, एक बस 33 किलोमीटर प्रति घंटा की प्रारंभिक गति से दौड़ना शुरू करती है और इसकी गति हर घंटे एक निश्चित मात्रा में बढ़ जाती है। यदि 315 किलोमीटर की दूरी तय करने में सात घंटे लगते हैं तो बस की गति में प्रति घंटा वृद्धि क्या होगी? मान लेंगे बस की गति x किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ती है, हर घंटे में x किलोमीटर बढ़ जाती है। चाल है उसकी 33 किलोमीटर प्रति घंटा और वो 315 किलोमीटर की दूरी सात घंटे में तय कर रहा है। पहले घंटे बस की चाल रहेगी 33 किलोमीटर प्रति घंटा क्योंकि ये प्रारंभिक चाल है, प्लस दूसरे घंटे बस की चाल हो जाएगी 33 प्लस एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, प्लस तीसरे घंटे बस की चाल हो जाएगी 33 प्लस टू एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, प्लस चौथे मिनट बस की चाल हो जाएगी 33 प्लस थ्री एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, प्लस पाँचवें मिनट बस की चाल हो जाएगी 33 प्लस फोर एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, प्लस छठवें घंटे बस की चाल हो जाएगी 33 प्लस फाइव एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, प्लस सातवें घंटे बस की चाल हो जाएगी 33 प्लस सिक्स एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। और ये दूरी तय कर रहा है 315 किलोमीटर की, तो बराबर हो जाएगा 315 किलोमीटर।
जोड़ लेंगे सभी को, ये हो जाएगा twenty one x plus two hundred thirty one equal three hundred fifteen. Twenty one x equal हो जाएगा three hundred fifteen minus two hundred thirty one. Twenty one x equal हो जाएगा एट्टी फोर, तो एक्स इक्वल आ जाएगा फोर किलोमीटर पर आवर। तो बस की गति में प्रति घंटा चार किलोमीटर की वृद्धि हो रही है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, सैर पर निकला एक व्यक्ति प्रथम 160 किलोमीटर की दूरी चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा एवं अगली 160 किलोमीटर की दूरी 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तय करता है। तो शहर के पहले 320 किलोमीटर के लिए औसत रफ्तार रही है। व्यक्ति प्रथम 160 किलोमीटर की दूरी चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा में तय करता है। तो पहला समय निकालेंगे, टी वन इक्वल हो जाएगा 160 किलोमीटर की दूरी है और चाल है इसकी चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा, चौंसठ का भाग दे देंगे 160 में तो समय हो जाएगा 2.5 घंटे। अगली 160 किलोमीटर की दूरी 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तय करता है। दूसरा समय निकालेंगे, टी टू इक्वल हो जाएगा 160 किलोमीटर की दूरी है और 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तय करता है, 80 का भाग दे देंगे 160 में तो दूसरा समय आ जाएगा दो घंटे। टोटल Time निकाल लेंगे, T one plus T two, T one है दो दशमलव पाँच और टी टू है दो, तो कुल समय हो जाएगा चार दशमलव पाँच घंटे। कुल दूरी निकाल लेंगे, टी डी इक्वल हो जाएगा, पहले 160 किलोमीटर की दूरी तय कर रहा था, फिर अगली 160 किलोमीटर की दूरी तय कर रहा है, तो कुल दूरी हो जाएगी 320 किलोमीटर। औसत रफ्तार निकालनी है तो एवरेज Speed इक्वल हो जाएगा total distance upon total time. Total distance है 320 किलोमीटर और समय लग रहा है चार दशमलव पाँच घंटे का। सॉल्व कर लेंगे इसे, दशमलव हटाएंगे, जीरो हो जाएगा ऊपर, पैंतालीस का भाग दे देंगे बत्तीस सौ में, तो ये हो जाएगा इकहत्तर दशमलव एक एक किलोमीटर प्रति घंटा। तो औसत चाल आ जाएगी इकहत्तर दशमलव एक एक किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, दो रेलगाड़ियों की चाल छः अनुपात सात के अनुपात में है। यदि दूसरी रेलगाड़ी चार घंटे में तीन सौ चौंसठ किलोमीटर चले तो पहली रेलगाड़ी की चाल कितनी है? S one ratio S two दिया है छः अनुपात सात, तो पहली रेलगाड़ी की चाल हो जाएगी six x kilometre per hour और दूसरी रेलगाड़ी की चाल हो जाएगी seven x kilometre per hour.
यदि दूसरी रेलगाड़ी चार घंटे में तीन सौ चौंसठ किलोमीटर चले, दूसरी रेलगाड़ी की चाल है सेवन एक्स और वो तीन सौ चौंसठ किलोमीटर की दूरी चार घंटे में तय कर रही है। एक्स की वैल्यू निकालेंगे, Speed इक्वल हो जाएगा Distance अपॉन Time. Speed है seven x kilometre per hour equal distance है three sixty four upon time है फोर आवर। फोर से डिवाइड कर देंगे इसको, ये हो जाएगा नाइन्टी वन, तो एक्स इक्वल हो जाएगा ninety one upon seven. Seven से डिवाइड कर देंगे नाइन्टी वन को तो एक्स इक्वल हो जाएगा थर्टीन किलोमीटर पर आवर। तो पहली रेलगाड़ी की चाल कितनी है? पहली रेलगाड़ी की चाल है six x kilometre per hour. X की वैल्यू रख देंगे इसमें, ये हो जाएगा सिक्स इंटू थर्टीन, तो पहली रेलगाड़ी की चाल हो जाएगी seventy eight kilometre per hour. Option C इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, अरुण और भास्कर एक स्थान पी से क्रमशः प्रातः छः बजे और प्रातः साढ़े सात बजे चलते हैं और एक ही दिशा में दौड़ते हैं। अरुण और भास्कर क्रमशः आठ किलोमीटर प्रति घंटा और बारह किलोमीटर प्रति घंटा की गति से दौड़ते हैं। भास्कर किस समय अरुण से आगे निकलता है? अरुण और भास्कर, अरुण प्रातः छः बजे दौड़ना शुरू करता है और भास्कर सात बजकर तीस मिनट पर दौड़ना शुरू करता है। दोनों के समय का अंतर निकालेंगे, दोनों के समय का अंतर हो जाएगा एक घंटा तीस मिनट। भास्कर अरुण से एक घंटा तीस मिनट लेट निकलता है या अरुण भास्कर से एक घंटा तीस मिनट पहले निकलता है? तो अरुण द्वारा एक घंटा तीस मिनट पहले तय की गई दूरी निकाल लेंगे। Distance इक्वल हो जाएगा Speed इंटू Time. अरुण की Speed है आठ किलोमीटर प्रति घंटा और समय है एक घंटा तीस मिनट, ये हो जाएगा एक प्लस तीस बटे साठ, तीस से भाग दे देंगे साठ में, हो जाएगा एक बटे दो, तो ये हो जाएगा आठ गुणा तीन बटे दो, दो से भाग दे देंगे आठ में चार, तो दूरी आ जाएगी बारह किलोमीटर। अरुण एक घंटे तीस मिनट में बारह किलोमीटर की दूरी तय कर चुका है। सापेक्ष चाल रिलेटिव Speed निकाल लेंगे, क्योंकि दोनों एक ही दिशा में गतिमान है तो दोनों की चाल आपस में घट जाएगी। ये हो जाएगा बारह माइनस आठ, तो सापेक्षिक चाल हो जाएगी चार किलोमीटर प्रति घंटा। भास्कर किस समय अरुण से आगे निकलता है? तो भास्कर को अरुण से आगे निकलने में लगा समय निकालेंगे। टी बराबर हो जाएगा Distance अपॉन Speed, Distance बारह किलोमीटर और Speed है चार किलोमीटर प्रति घंटा, तो समय आ जाएगा तीन घंटे। अरुण को भास्कर से आगे निकलने में तीन घंटे का समय लगता है और अरुण सात बजकर तीस मिनट में दौड़ना प्रारंभ करता है और इसको आगे निकलने में तीन घंटे का समय लगता है, तो भास्कर का समय हो जाएगा दस बजकर तीस मिनट। तो भास्कर अरुण से प्रातः दस बजकर तीस मिनट में आगे निकलता है।
ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, जॉन तथा मैक्स की चाल क्रमशः 30 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 40 किलोमीटर प्रति घंटा है। आरंभ में मैक्स स्थान एल पर है तथा जॉन स्थान एम पर है। स्थान एल तथा एम के बीच की दूरी 650 किलोमीटर है। जॉन ने अपनी यात्रा एक दूसरे को मिलने के लिए मैक्स से तीन घंटे पहले आरंभ कर दी थी। यदि वे दोनों एक दूसरे से एल तथा एम के बीच किसी स्थान पी पर मिलते हैं तो फिर पी तथा एम के बीच की दूरी है। एल और एम दो स्थान हैं, इनके बीच की दूरी है 650 किलोमीटर। स्थान एल पर मैक्स है, मैक्स को एम से लिख लेंगे और स्थान एम पर जॉन है, जॉन को जे से लिख लेंगे। जॉन की चाल है 30 किलोमीटर प्रति घंटा और मैक्स की चाल है 40 किलोमीटर प्रति घंटा। जॉन ने अपनी यात्रा एक दूसरे को मिलने के लिए मैक्स से तीन घंटे पहले आरंभ कर दी थी। जॉन मैक्स से तीन घंटा पहले निकल रहा है तो जॉन द्वारा तीन घंटे में तय की गई दूरी निकाल लेंगे। Distance इक्वल हो जाएगा Speed इंटू Time. जॉन की Speed है 30 किलोमीटर प्रति घंटा और वो तीन घंटे पहले निकल रहा है तो जॉन तीन घंटे में 90 किलोमीटर की दूरी तय करता है। कुल दूरी 650 किलोमीटर है और जॉन तीन घंटे में 90 किलोमीटर की दूरी तय करता है। शेष दूरी निकाल लेंगे, शेष दूरी बचेगी 560 किलोमीटर। अब इस दूरी को मैक्स और जॉन दोनों मिलकर तय करेंगे। इस दूरी को तय करने में जॉन और मैक्स द्वारा लिया गया समय निकाल लेंगे। Time इक्वल हो जाएगा Distance अपॉन Speed. Distance है 560 किलोमीटर और मैक्स की चाल है 40 किलोमीटर प्रति घंटा और जॉन की चाल है 30 किलोमीटर प्रति घंटा, तो ये हो जाएगा 560 बटे सत्तर। सत्तर का भाग दे देंगे 560 में आठ बार जाएगा, समय आ जाएगा आठ घंटे। क्योंकि जॉन तीन घंटा पहले चल रहा था और दोनों मिलकर आठ घंटे चल रहे हैं तो जॉन द्वारा पी बिंदु पर पहुंचने में लगने वाला समय निकाल लेंगे। दोनों मिलकर आठ घंटे चलते हैं और जॉन तीन घंटे पहले निकलता है तो प्लस तीन कर देंगे, तो जॉन को बिंदु पी तक पहुंचने में ग्यारह घंटे का समय लगता है। पी और एम के बीच की दूरी निकाल लेंगे। Distance इक्वल हो जाएगा Speed इंटू Time. जॉन की Speed है तीस किलोमीटर प्रति घंटा और उसको पी बिंदु तक पहुंचने में ग्यारह घंटे का समय लग रहा है, तो दूरी हो जाएगी 330 किलोमीटर। तो पी और एम के बीच की दूरी है 330 किलोमीटर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, दो मित्र 48 किलोमीटर दूर के दो भिन्न शहरों से एक ही समय पर चलना आरंभ करके एक दूसरे की ओर 5 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 7 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलते हैं। तदनुसार वे कितने समय बाद एक दूसरे से मिल पाएंगे? मान लेंगे दो मित्र ए और बी है और इनके बीच की दूरी है 48 किलोमीटर। ये दोनों एक ही समय में एक दूसरे की तरफ 5 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 7 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलते हैं। मित्र ए बी की ओर 5 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है और मित्र बी ए की ओर 7 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है। दोनों की सापेक्ष चाल निकाल लेंगे, आर एस इक्वल हो जाएगा, क्योंकि दोनों विपरीत दिशा में गतिमान है, ए बी की ओर जा रहा है और बी ए की ओर आ रहा है, तो दोनों की चाल आपस में जुड़ जाएगी। ए की चाल है 5 किलोमीटर प्रति घंटा, बी की चाल है 7 किलोमीटर प्रति घंटा, तो सापेक्षिक चाल हो जाएगी 12 किलोमीटर प्रति घंटा। और ये दोनों 48 किलोमीटर की दूरी तय कर रहे हैं, तो कितने समय बाद एक दूसरे से मिल पाएंगे, समय निकालना है। टी इक्वल हो जाएगा, Distance है 48 किलोमीटर की, की सापेक्षिक चाल है 12 किलोमीटर प्रति घंटा, 12 से भाग दे देंगे 48 में, ये हो जाएगा 4 घंटे। तो 4 घंटे बाद वो दोनों एक दूसरे से मिल पाएंगे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, एक व्यक्ति पहाड़ी पर चढ़ते हुए 2.5 किलोमीटर प्रति घंटा और उतरते हुए 3.25 किलोमीटर प्रति घंटा की दर से चल सकता है। यदि पहाड़ी पर किसी दूरी तक चढ़कर प्रस्थान बिंदु पर उतरकर वापस आने में कुल समय 4 घंटे 36 मिनट लगते हैं, तो वह व्यक्ति पहाड़ी पर कितनी दूर तक चढ़ा था। मान लेंगे व्यक्ति पहाड़ी पर एक्स किलोमीटर की दूरी तक चढ़ा था और इस दूरी को वो पहले 2.5 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है, तो पहला समय निकाल लेंगे, टी वन इक्वल हो जाएगा Distance अपॉन Speed, Distance है एक्स किलोमीटर और Speed है 2.5 किलोमीटर प्रति घंटा, ये हो जाएगी फर्स्ट इक्वेशन। और उतरते हुए वो 3.25 किलोमीटर प्रति घंटा की दर से चल सकता है, तो दूसरा समय निकाल लेंगे, Distance है एक्स किलोमीटर की और तब उसकी चाल है 3.25 किलोमीटर प्रति घंटा, ये हो जाएगी सेकेंड इक्वेशन। ये हो जाएगा T one plus T two equal, और व्यक्ति को पहाड़ी पर चढ़ने और उतरने में 4 घंटे और 36 मिनट का समय लगता है, तो ये हो जाएगा 4 प्लस छत्तीस बटे साठ। टी वन की वैल्यू है x upon two point five plus T two की वैल्यू है x upon three point two five equal, छः से डिवाइड कर देंगे, ये हो जाएगा सिक्स अपॉन टेन, टू से डिवाइड कर देंगे इसको थ्री अपॉन फाइव, ये हो जाएगा twenty three upon five. X common ले लेंगे, अंदर बचेगा one upon two point five plus one upon three point two five equal twenty three upon five. Point हटा देंगे, ऊपर एक जीरो हो जाएगा, यहाँ पर पॉइंट हटा देंगे, ऊपर दो जीरो हो जाएंगे, 5 से डिवाइड कर देंगे इसको, ये हो जाएगा two upon five, twenty five से इसको डिवाइड कर देंगे, ये हो जाएगा फोर अपॉन थर्टीन, तो ये हो जाएगा x two upon five plus four upon thirteen equal twenty three upon five. LCM इसका आ जाएगा सिक्सटी फाइव, ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स प्लस ये हो जाएगा twenty x equal twenty three upon five. ये हो जाएगा x into forty six upon sixty five equal twenty three upon five. Twenty three से डिवाइड कर देंगे फोर्टी सिक्स को टू, फाइव से डिवाइड कर देंगे सिक्सटी फाइव को थर्टीन। एक्स इक्वल हो जाएगा थर्टीन अपॉन टू, टू से डिवाइड कर देंगे थर्टीन को तो ये हो जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव किलोमीटर। तो व्यक्ति पहाड़ी पर छः दशमलव पाँच किलोमीटर दूर तक चढ़ा था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा।